स्वागत है आप सबका विमेंस एशिया कप के मैच नंबर 10 के अंदर। मुकाबला है इंडिया वीमेन बनाम नेपाल वीमेन के बीच में, जो खेला जाएगा डम्बुला के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के 7 बजे। तो टीम इंडिया पहले क्वालिफाई कर चुकी है फॉर द सेमीफाइनल, तो डेड रबर मुकाबला रहेगा और वन साइडेड आपको अफेयर देखने को मिल सकता है। टीम इंडिया बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। नेपाल की जो टीम है पाकिस्तान से अपना पिछला मैच हार के आ रही है। तो पॉइंट टेबल का रुख करते हैं। सबसे पहले ग्रुप ए का मैच है, टीम इंडिया 2 खेली है, दोनों जीती है और इनका नेट रन रेट देखो प्लस के अंदर 3.298 है। नेपाल वीमेन 2 खेली है, एक जीती एक हारी है और इनका नेट रन रेट माइनस के अंदर 0.819 है। तो देखते हैं यार इस क्लैश में क्या होता है, बढ़िया मैच देखने को मिलने वाला है। माइलस्टोन की बात करते हैं, कविता कुमार का ये 50वां टी ट्वेंटी मैच है, तो इनके लिए एक बड़ा गेम रहेगा। देखते हैं किस तरह से खेलती है। तो बहुत से पॉइंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पिच के बारे में बात करूंगा, किस तरह का यहाँ का ट्रैक रहेगा, कंडीशंस कैसी होती हैं यहाँ पर, किस तरह से आपको टीम बनानी है। जब इंडिया की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको किन को प्रीफर करना है, किन को कैप्टन करना है। टीम इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है तो क्या होगा, बैटिंग कर रही है तो क्या होगा। जो बहुत सारे क्वेश्चन है ना आपके, वो सबको यहाँ पे मैं आंसर करूंगा। और स्टैट्स भी हैं यहाँ पे, मजा आएगा आपको। ऐतिहासिक मैच है, दोनों टीम्स पहली बार आपको टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर आमना सामना करती हुई दिखेंगी। इससे पहले आज तक दोनों टीम्स कभी हेड टू हेड नहीं खेली है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं। आपके जो सुख दर्द है जो आप बयान नहीं कर पाते अपने अगल बगल से, मेरे से कर सकते हैं। बहुत टाइम अपने पास ज़िंदगी के अंदर। चलते हैं Pitch Report की तरफ। तो इस वेन्यू के ऊपर अभी रिसेंटली बांग्लादेश और थाईलैंड का मैच हुआ 22 जुलाई को। उसमें क्या हुआ था, 96 बना था 9 विकेट के नुकसान पे, जो कल मैच था, जिसके अंदर जो टीम थी बांग्लादेश की बहुत अच्छी बॉलिंग प्रदर्शन करती है। वहाँ पे रबिया खान ने 3 फर निकाला, 4 विकेट हॉल निकाला और थाईलैंड 97 का टारगेट देती है। बांग्लादेश इसको 17.3 ओवर्स में चेस कर जाती है। इससे पहले चेस कर जाना चाहिए था, बट कोई नहीं, देर आए दुरुस्त आए वही बात है, लेकिन आए तो सही। 184 बना 4 विकेट के नुकसान पे। ये बनाया था श्रीलंका ने, अतुपतु का शतक आया था उस गेम में। मलेशिया 40 पे ऑल आउट हो गई। 108 बना, ये बनाया जो नेपाल की टीम थी उसने अगेंस्ट पाकिस्तान, और पाकिस्तान ने इसको 12 ओवर में चेस कर लिया था। गुल फिरोजा ने बहुत अच्छी पारी खेली। टीम इंडिया ने 201 बनाया, ये था यूएई के अगेंस्ट। यूएई ने 123 बनाए थे फिर। तो इस टूर्नामेंट में टीम इंडिया 5 मैचेस खेल चुकी है, 4 जीती है, 1 हारी है। नेपाल 2 खे, खेली है यहाँ पर, 1 जीती एक हारी है। इस वेन्यू के ऊपर जो मोस्टली नाइट मैचेस होते हैं ना, बैटिंग के लिए और अच्छे हो जाते हैं। ऊपर से इंडिया वीमेन का मैच, जो इस टूर्नामेंट की सबसे बेस्ट टीम है विद द बैट आप कह सकते हो, अगर टीम इंडिया पहले बैटिंग करती है।
आपको 200 प्लस स्कोर बनता हुआ इजीली दिख सकता है। टीम इंडिया पहले बैटिंग करती है, नेपाल से शायद सौ रन भी मुश्किल ही बने, जल्दी ऑल आउट हो सकती है, तो ये ध्यान रखना है। फिर ये मत कहना मेरे को आप आके कि भाई आपने कहा था बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ज़्यादा मैचेस जीती है यहाँ पर, भाई इंडिया जीतेगी, बैटिंग फर्स्ट करे बैटिंग सेकंड करे, आप भी जानते हो, कोई रॉकेट साइंस नहीं कह रहा मैं। और जो लास्ट मैच था यहाँ पे बांग्लादेश और थाईलैंड वीमेन का, तीन विकेट पेस के नाम था, सात विकेट वहाँ पे स्पिनर्स ने निकाला था, वो भी नाइट मैच था, ये भी नाइट मैच है। नाइट गेम्स में जो पिच होती है ना थोड़ी सी ठंडी हो जाती है, कंडीशंस ठंडी हो जाती है, तो बॉल अच्छे से बैट के ऊपर आती है स्किड करके अंडर द लाइट्स. जो लास्ट आठ मैचेस वन के ऊपर हुए हैं, इसलिए रात के गेम हाई स्कोरिंग हुए हैं। ट्वेंटी सेवन विकेट्स है। पहली पारी में पेसर्स ने अठारह निकाला, दूसरी पारी में नौ, तो पहली पारी में पेसर्स ज़्यादा अच्छा करते हैं। स्पिनर्स के पचपन विकेट है, पहली पारी में सत्ताईस, दूसरी पारी के अंदर अट्ठाईस। स्पिनर्स मैचेस को कंट्रोल कर रहे हैं। Right arm pacer twenty three, left arm pacer चार, ऑफ स्पिनर्स का उनतीस, बहुत इंपॉर्टेंट, लेग स्पिनर्स का सात, चाइनामैन का तीन जो सानी गिमानी ने निकाला था अब श्रीलंका की तरफ से। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के सोलह विकेट है। ये पिच की फोटो आप देख सकते हैं, जो पिछले दो दिन में हमने मैचेस देखे थे ना, कल और परसों, ये पिच नंबर छः पे हुए थे। और जो स्टार्टिंग के मैचेस थे, उन्नीस तारीख को जब टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ और बीस तारीख को जब दूसरा दिन यहाँ पे हुआ था, तब पिच नंबर चार का इस्तेमाल हुआ था। तो अभी तक दो पिचेस का इस्तेमाल हुआ है, पिच नंबर छः जिस पे चार मैचेस हो चुके हैं और पिच नंबर चार पे भी चार मैचेस हो चुके हैं। तो इस गेम में मोस्टली फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जाएगा। डायमेंशंस क्या थे, पिच नंबर छः के फिफ्टी नाइन मीटर स्क्वायर, सामने फिफ्टी नाइन, और ये पिच नंबर चार जिसके डायमेंशंस थे सिक्सटी फाइव सिक्सटी फाइव, सामने सिक्सटी फाइव। स्टेडियम का व्यू है। तो देखते हैं इस गेम में क्या होता है। वही पाकिस्तान वाली पिच यूज़ करी जाएगी जो पहले मैच हो चुका होगा यहाँ पे पाकिस्तान यूएई का। और वेदर फोकास एकदम बढ़िया है, देखें आप, शाम के टाइम ठंडी हवा बहती है, आप बढ़िया वेदर फोकास रहता है, शानदार आपको मैच देखने को मिलने वाला है। देखें आप अठारह किलोमीटर के आसपास। विंड फैक्टर क्यों है? क्योंकि ये स्टेडियम पूरा ओपन है, खुला स्टेडियम है। तनुजा कन्वर रिप्लेस कर रही हैं श्रेयंका पाटिल को, जिनकी फिंगर फ्रैक्चर हो चुकी हैं कैच लेते हुए, एक प्रयास करते हुए। दोनों टीम्स ने आज तक एक भी मैच नहीं खेला। बात करते हैं स्मृति मंधाना ओपन करेगी इस टीम में, टीम इंडिया एक्सपेरिमेंट कर सकती है, कई बेंच वाले प्लेयर्स को मौका दे सकती है, जैसे संजीवन संजना, उमा छेत्री, आशा शोभना, अरुण दत्त रेड्डी, सब आ सकते हैं चारों। जैसे श्रीलंका ने एक्सपेरिमेंट किया था ना, तो गलत नहीं होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। डी हेमलता को शायद बाहर किया जा सकता है, जिस तरह से लास्ट गेम में सस्ते में आउट हुई, पहले मैच में आउट हो गई थी। Harmanpreet Kaur, Jemimah Rodrigues, Richa Ghosh, Deepti Sharma, Pooja, Tanuja Kanwar, left arm orthodox spinner along with Radha Yadav, Renuka Singh आपको दिख जाएंगे। नेपाल वीमेन समझना खड़का ओपन करती है, जो पहले मैच में अच्छी पारी खेली। सीता राणा मगर ऑलराउंडर है, कविता कुमार पचासवां टी ट्वेंटी गेम, हिंदू वर्मा कप्तान है, और रुबीना छेत्री सीनियर प्लेयर है इस टीम की, सेंचुरीज के नाम, पूजा मातो, कविता जोशी, रोमा थापा, बिंदु रावल, काजोल शेरा Shrestha, Kritika Mara Sani left arm orthodox spinner है। ये इंडिया प्लेयर्स के टी ट्वेंटी आई स्टैट्स आप पढ़ सकते हैं। जेमिमा रोड्रिगेज का नाइन्टी नाइन्थ टी ट्वेंटी मैच होगा अगर इस गेम में खेलती हैं, मतलब कितनी बड़ी प्लेयर बन चुकी है वो सोचो आप। अभी तक तीन ही ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने सौ मैचेस ज़्यादा खेले हैं, मंदना, हरमनप्रीत कौर, दीप्ति, मतलब कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, नो बैरियर। तो ये स्टैट्स क्या हैं देखो, एक सौ छत्तीस मैच खेले मंदना ने टी ट्वेंटी में, अट्ठाईस के औसत, तीन हज़ार के ऊपर रन, एक सौ बाईस का स्ट्राइक रेट। इसी तरह आप पूरी लिस्ट देख सकते हो कि टी ट्वेंटी में किसने कैसा प्रदर्शन दिया। बॉलिंग नंबर्स हैं, जैसे कि इसमें आप देखो जो दीप्ति शर्मा कमाल प्रदर्शन देती है, एक सौ नौ मैचेस में एक सौ इक्कीस विकेट है। और श्रृंखला का ग्यारह में चौदह हुआ, बाहर हो गई बेचारी, बहुत बढ़िया बॉलर है, टैलेंटेड है बहुत। बेचारी बोलना गलत है इन द सेंस, मेहनती है बेचारी, मैं क्यों किसी पे वो प्रकट करूँ, इतनी बढ़िया प्लेयर हो। हरमनप्रीत कौर एशिया कप में कैसा खेलती है, ये स्टैट्स आपके सामने। बॉलिंग कैसा करती है हर एक प्लेयर, ये सारे प्लेयर्स के नंबर्स हैं यहाँ पे। अब आता हूँ मैं स्टैट्स की तरफ। शेफाली वर्मा इस के ऊपर पाँच मैच खेली, एक सौ तीस रन है, एक सौ पच्चीस का स्ट्राइक रेट है। बैटिंग फर्स्ट इकतीस पाँच सैंतीस, छः के ऊपर सत्रह और चालीस है। रिसेंट फॉर्म सैंतीस चालीस सत्ताईस नवाब बहुत सही दिखी है। एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस गेम में शायद एक बड़ी पारी खेल जाएंगे और दोनों बहुत अच्छे ओपनर्स हैं। दो हज़ार के ऊपर इनके रन है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, जो हम देखते हैं ना ओपनिंग पेयर के, ये दोनों के साथ के अंदर पार्टनरशिप कमाल के प्लेयर्स हैं। एक सौ बीस रन इसके इस वेन्यू पे एक बाईस तेरह चेस पैंतालीस पैंतालीस, मतलब बहुत ही कमाल की प्लेयर है। फिर आती है डीएम लता, जिनका फॉर्म कंसर्न रहा है, दो चौदह चौदह चौबीस इस तरह से इसने रन करे हैं। इस वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में सोलह रन है, इससे बहुत बेहतर प्लेयर है, रन्स नहीं आए हैं इसके थ्रू। हरमनप्रीत कौर के पाँच मैच में एक सौ पैंसठ रन है, बाईस उनचालीस नाबाद छियासठ, चेस पे इकतीस नाबाद पाँच नाबाद रहा है। बहुत सही प्लेयर है, बैटिंग फर्स्ट में प्रीफर करिए उसको, जैसे हमने लास्ट गेम में किया था, ऑब्वियस पिक बन जाती हैं। जेमिमा रोड्रिगेस, इनकी बात करते हैं तो तीन मैचेस में पिचहत्तर रन, जेमिमा कहाँ गई यार, पाँच मैचेस में एट्टी नाइन रन है। बैटिंग फर्स्ट छत्तीस नाबाद तैंतीस चौदह, चेस के ऊपर तीन और चार है। टच प्लेयर आपको वैल्यू दे सकती है फिर से विद द बैट, कहीं ना कहीं से रोटेट करिए उसको भी कुछ टीम्स के अंदर, स्पेशली इंडिया पहले बल्लेबाजी करती है तो फील्डिंग भी अच्छी कर लेती हैं ये, तो इस वजह से इनकी वैल्यू आपको हर डिपार्टमेंट से देखने को मिल जाती है। ऋचा घोष तीन मैच में पिचहत्तर रन। कीपिंग की आप बात करते हैं तो इस गेम में आपके पास देखो ज़्यादा कीपिंग ऑप्शन है भी नहीं वैसे, ऋचा घोष ही सबसे बेस्ट है, इन्हीं को प्रीफर कर लीजिए, बात ही नहीं करनी। पूजा का पाँच मैच में पाँच विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट दो में तीन, बॉलिंग सेकंड तीन में दो। ये पक्का इस गेम में बहुत से बैट्स को ट्रबल करेगी अपनी पेस के साथ, क्योंकि जो रेगुलर प्लेइंग नेशंस थे, पाकिस्तान, इवन यूएई वीमेंस के कुछ प्लेयर्स थे जो इनकी पेस नहीं खेल पा रहे थे, पाकिस्तान वाले नहीं खेल पा रहे तो यूएई वाले कहाँ से खेलेंगे। तो ये प्लेयर शॉर्ट बॉल का अच्छे से इस्तेमाल कर रही हैं। दीप्ति का पाँच मैच में आठ विकेट है, छः की इकोनॉमी है, फ्लाइटेड बॉल्स डालती हैं, विकेट निकालने के लिए भी बड़ी मशहूर बॉलर है। दो मैचेस में पाँच wicket, bowling first bowling second तीन में तीन। राधा का पाँच में पाँच विकेट है, वो बेस्ट बॉलिंग फिगर्स नहीं आए इसके, पिछले मैच में एक, उससे पहले जीरो विकेट था। इससे बहुत बेहतर प्लेयर है, फील्डिंग भी बहुत अच्छी करती है, सर्कल में रहती है, इधर उधर कैच पकड़ लेती है। तनुजा कन्वर का एक मैच में एक विकेट है, बॉल सेकंड, बहुत अच्छी स्पिनर है ये और विकेट के पीछे से डालती है, अगर आपने देखा हो। हाइट छोटी है इनकी, हिमाचल प्रदेश से आती है, वहाँ के लोगों की थोड़ी सी हाइट छोटी रहती है। मैं ये टॉन्ट नहीं कस रहा, मैं सिर्फ आपको पॉइंट बता रहा हूँ, मेरा काम वही है। तो इनको फ़ायदा उसका मिलता है कि इसके पीछे से जाकर डालती हैं, बॉल स्किड करती है नीचे से और विकेट्स उनको मिलने के चांस है। L B W bowled grand league के लिए से टॉप कैप्टनसी ऑप्शन हो सकती है। रेणुको का पाँच मैच में पाँच विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट दो में तीन, बॉलिंग सेकंड तीन में दो। ये भी हिमाचल से आती हैं, इन्होंने तो कैप दी थी तनुजा कन्वर को, बहुत अच्छा वो मोमेंट था जब मैंने वीडियो देखा। आशा शोभना आ सकती है, लेगी इंपॉर्टेंट मिस्ट्री रहेगी फॉर नेपाली प्लेयर्स। सजीवन संजना खेल सकती हैं, वैसे रोल कम होगा उनका। अरुंधति रेड्डी खेलेगी तो इंपॉर्टेंट। रेणुका का पहला, तीसरा, पांचवा, पंद्रहवा था लास्ट गेम में। तनुजा का दूसरा, सातवां, तेरहवा, सत्रहवा और पूजा का चौथा, छठवां, दसवां, उन्नीसवां, दीप्ति का आठवां, बारहवां, चौदहवां, अठारहवां, राधा का नौवां, ग्यारहवां, सोलहवां, बीसवां ओवर था लास्ट गेम के अंदर। ये नेपाल प्लेयर्स के टी ट्वेंटी आई स्टैट्स हैं, एग्जाम्पल के लिए मैं पढ़ता हूँ। कविता कुमार फोर्टी सेवन मैचेस खेल चुकी हैं, दस की औसत है, एक सौ निन्यानवे रन है। सीता राणा मगर के तिरपन मैचेस में एट सिक्सटी थ्री रन है। तो ये आप स्टैट्स पढ़ सकते हैं, बहुत काम के रहते हैं। ठीक है, मैंने स्टार्टिंग में पढ़ा था सब, अब दोबारा पढ़ूंगा तो आपको गई वेब सीरीज़ बना दी भाई आपने तो तीस मिनट की। ये बॉलिंग नंबर से एग्जाम्पल के लिए मैं समझाता हूँ। सीता राणा मगर फोर्टी सेवन इनिंग्स में बॉलिंग करा चुकी है, पचास विकेट है, फोर पॉइंट टू की इकोनॉमी है, अठारह का स्ट्राइक रेट है, हर अठारह बॉल में एक विकेट निकाल लेती हैं ये। समझना खड़गा दो मैचेस में छिहत्तर रन, लास्ट गेम में फातिमा सना ने इसको बाउंसर से आउट किया था, उनकी पेस तो थोड़ी कम थी। यहाँ पे पूजा वस्त्राकर है, सेम उसी बॉल पे इनको ट्रैप करेंगे। एक्सपोजर मिल गया ना इनको पहले मैच में, उसके बाद मेरे को नहीं लगता कोई खास मिलेगा उनको। सीताराम अगर दो मैचेस में तैंतीस रन, बैटिंग पर छब्बीस सात चेस के ऊपर है, ट्राई कर सकते हो। कविता दो मैचेस में पंद्रह, बैटिंग फर्स्ट तेरह, चेस के ऊपर तो कोई खास योगदान नहीं। इंदु वर्मा का दो मैच में तीन विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट में प्रीफर कर सकते हो, एक और डेथ में डालेगी। स्लो मीडियम पेस है जो शायद थोड़े इंडियन बैटर्स को ट्रबल कर सकता है हल्का सा, क्योंकि जो मीडियम पेस वाले बॉलर होते हैं ना उनकी बॉल बहुत रुक के आती है, आपको संभल के खेलना पड़ता है थोड़ा सा। रुबीना छेत्री का दो मैच में जीरो विकेट, छः ओवर बॉलिंग कर चुकी है। ये एक सुपरस्टार ऑलराउंडर के रूप में देखी जाती थी, बट ये टूर्नामेंट बहुत ख़राब गया है। पूजा महातो को दो मैच में बत्तीस रन है, कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो इसको ग्रैंड लीग में। कविता जोशी ये आपको हिटिंग करती हुई दिखती है, हट्टी कट्टी प्लेयर है और डेथ में बॉलिंग कर लेती हैं। बॉलिंग फर्स्ट में तो आपके लिए शायद मस्ट पिक की लिस्ट में आ सकती है, बॉलिंग सेकंड में आप इसको छोड़ सकते हो। विद द बैट भी वैल्यू मिल रही है तो क्यों फिर आपको छोड़ना जब इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है, डेथ में डालने कविता जोशी को ओवर्स। बिंदु रावल कोई खास नंबर, रोमा थापा से कोई उम्मीद नहीं, इससे भी कोई उम्मीद नहीं। कृतिका ठीक ठाक है बट कोई उम्मीद में नहीं रख रहा, डॉली भट्टा से भी नहीं रख रहा, शबनम राय से भी नहीं। इसमें तीन चार ही प्लेयर्स हैं। कविता कनवार का पिछले गेम में पहला तीसरा था, रुबीना छेत्री का दूसरा नौवा, पूजा महतो का चौथा था लास्ट गेम में, और इंदु वर्मा का पाँचवा, सातवां, ग्यारहवा, सीता राणा मगर का छठवां, कविता जोशी का आठवां, बारहवां, मारा सनी का दसवां ओवर था।
ये मैचअप्स है ही नहीं, क्या बताऊँ मैं यार आपको। आगे चलते हैं फटाफट। यह है हमारे कुछ नंबर्स। मंदना चेस के ऊपर बहुत ही कमाल की प्लेयर, पावर प्ले में विकेट नहीं फेंकती। शेफाली वर्मा भी बहुत ही कमाल की प्लेयर है, स्पिन तो बहुत अच्छे से खेलती हैं ये, स्पिन तो खेलती हैं अच्छे से, बस लेग स्पिन को छोड़ के, ठीक है। ये पढ़ लेना आप, फिर मेरे पे चढ़ जाओगे आप, भाई क्या बोल दिया आपने। जैमी एज ए फिनिशर बहुत सही, कौर भी one of the finest player, इस वजह से मैंने इनको लास्ट गेम में प्रीफर किया था। और Richa Ghosh both the innings में इंपॉर्टेंट, क्योंकि कीपर ही नहीं है सामने। राधा यादव का बहुत अच्छा फॉर्म था टूर्नामेंट के स्टार्ट होने से पहले, आठ मैच में सोलह विकेट। अब इसके नंबर्स क्या हैं, दस मैच में सत्रह विकेट है, अभी भी ख़राब नहीं है, बहुत सही प्लेयर है। पूजा बॉलिंग फर्स्ट में बहुत ही लिथल पिक होती है। डीम लता मिड फेस में स्ट्रगल कर रही हैं और आपने देखा होगा हर गेम में भी, वैसे तो बहुत सही प्लेयर है, देखते हैं इस गेम में क्या कर पाती है। Indu Verma batting first, Rubina Chhetri loves batting first, Kavita Kunwar power play में अच्छी बॉलिंग करा लेती हैं, बट वो सब छोटी मोटी टीम थी, मलेशिया, यूएई, इधर उधर के अगेंस्ट विकेट्स रहे हैं इसके mostly. India women against off spin बहुत सही खेलती है। नेपाल वीमेन ऑफ स्पिन के सामने चौदह मैचों में बीस विकेट दे चुकी है, पंद्रह की एवरेज है, एट्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। लेग स्पिन की बात करते हैं तो वैसे दोनों टीम्स के पास लेग स्पिनर है ही कहाँ, लेफ्ट आर्म पेसर नहीं है। Left arm orthodox spinner versus Nepal, तीन मैच में पाँच विकेट दिया, मात्र सात की इकोनॉमी। यहाँ पे दो दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। इंडिया कैसा खेल खेलती है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन को, बहुत सही, सोलह मैच में अठारह विकेट दिए हैं। और इस मैच में दस हज़ार रुपये का गिव अवे है। Vision11 के ऊपर जीएसटी फ्री ऐप है, टीडीएस फ्री ऐप, आप रजिस्टर कर सकते हैं। Refer Code Stats Guruji है, लिंक नीचे दिया हुआ है। कॉमन कैप्टन स्मृति मंधाना, दीप्ति शर्मा, अलग जाना तो राधा है, पूजा, तनुजा, शेफली को आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बना ले फटाफट बिना देरी करे। कीपिंग सेक्शन में मेरे पास रिचा घोष है, इनको मैं बैक करूंगा। बैटर सेक्शन में हरमनप्रीत कौर, बैटिंग फर्स्ट में इंपॉर्टेंट है, बैटिंग सेकंड में आप छोड़ सकते हैं। मंदना, शेफली ले लीजिए, आ जाइए सीधा ऑलराउंडर में, दीप्ति रखिए, पूजा रख लीजिए, हिंदू वर्मा को आप फिलहाल रख सकते हैं, रेणुका, राधा, तनुजा, कहाँ गई यार तनुजा, दो दो कुवार दिख रहे हैं मेरे को यहाँ, एक कन्वर है, एक कुवार है, कुंवार बोलेंगे ना यार इसको। तो ये मेरी टीम बन चुकी है नौ प्लेयर्स की। अब दो प्लेयर देखो, मैं सीरियसली कहूँ डिपेंड करता है। ये देखो आप, इसमें डीम लता को आप प्रीफर कर सकते हैं इस गेम में। ये गेम नहीं चली ना तो मेरे हिसाब से इसको ड्रॉप आउट कर ही दिया जाएगा मोस्टली हमेशा के लिए, आगे फ्यूचर के लिए भी। तो डीम लता के लिए पॉइंट टू प्रूव गेम है, इसलिए मैं रख ले रहा हूँ। बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड दोनों में रखूँगा इस गेम में मैं। हरमनप्रीत कौर बैटिंग फर्स्ट में पक्का मेरी टीम में आएंगी, बैटिंग सेकंड में भी चाहे तो प्रीफर कर सकते हैं, बट अभी फ़िलहाल नेपाल की टीम पहले गेंदबाजी करती है। कविता जोशी बहुत इंपॉर्टेंट पिक हो सकती है, ये बैटिंग भी करना जानती है और आपको डेथ में एक ओवर डालते हुए जरूर दिख सकती है कविता जोशी, तब आप इसको प्रीफर करिए। रुबीना छेत्री भी आपको तीन से चार ओवर पक्का डालती हुई दिखेंगी, पूरे चार, बैटिंग से वैल्यू है। सीता राणा मगर थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेती हैं, दो तीन ओवर बॉलिंग कर लेती हैं, तो आप इनको भी चाहे तो ट्राई कर सकते हैं अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी कर रही है तो। मेरे को सबसे बेस्ट कविता जोशी लगी if that team ball first. आते हैं कैप्टनसी की तरफ।
बेस्ट ऑप्शन फिर से मैं जाऊंगा मंदना और शेफली के साथ। All the best, enjoy this game. अलग जाना, इंडिया अगर पहले गेंदबाजी करती है तो आप दीप्ति को कैप्टन कर सकते हैं। आपके पास ऑप्शन पूजा का जो पेस से बीट करेगी, आपके पास राधा का जो हमेशा कैचेस से पॉइंट्स दे ही जाती है, विद द बॉल भी इस गेम में पॉइंट दे सकती है, तो आप इनको भी बैक कर सकते हैं। तनुजा कन्वर आपके पास ऑप्शन है, रोटेट करिए इन प्लेयर्स को। जय हिंद, enjoy this game and love you, thanks for your support in the Asia Cup. मिलूंगा आपसे मैं सेमीफाइनल की वीडियो के साथ। जय हिंद।